दर्शकों, आप सोच के देखिए, अगर हमारे जीवन में प्रेम ना हो तो कुछ भी ना हो, जीवन पूरा नीरसता से भरपूर रह जाता है। अगर हमारे रिश्ते में प्रेम या सौहार्द ही ना हो तो रिश्ता कभी भी सफल नहीं होता। हरे कृष्ण दर्शकों, मैं आचार्य पूजा आपका Vedic Astro Kendra में स्वागत करती हूँ। हम 2023 की बात करें तो आपके लव रिलेशनशिप के लिए, आपके विवाहित जीवन के लिए कैसा रहने वाला है। हमने अब तक आपको मिथुन राशि तक के बारे में बताया कि उन लोगों के लिए 2023 उनके पर्सनल रिलेशनशिप या लव रिलेशनशिप या प्रेम संबंध या विवाहित जीवन के लिए कैसे रहने वाला है। इस वीडियो में हम बात करेंगे कर्क राशि की। तो कर्क राशि वालों के लिए उनका जो प्रेम संबंध है वो कैसे जाने वाला है 2023 में, इसके अलावा विवाहित जीवन में आप क्या उतार चढ़ाव देखने को मिलेगा, ये हम देखेंगे आज के वीडियो में। दर्शकों, कुछ ग्रह गोचर की स्थिति ऐसी होती है जिसकी वजह से हमारे जीवन में उतार चढ़ाव बने रहते हैं। कुछ ऐसे ग्रह होते हैं जो बहुत तेज़ी से चलते हैं जिसकी वजह से हम जल्दी जल्दी घटनाएं देखते हैं हमारे जीवन में, जैसे शुक्र हो गया, चंद्रमा हो गया, सूर्य हो गया। लेकिन कुछ ऐसे ग्रह हैं जो काफ़ी लंबे समय तक हमारी राशि में रहते हैं जिसकी वजह से कुछ ऐसी घटनाएँ या ऐसे कुछ प्रभाव है हमारे जीवन में जो काफ़ी लंबे समय तक बने रहते हैं। उसमें राहु, केतु, शनि और बृहस्पति हो गया। तो इन्हीं ग्रह गोचर की स्थिति के अनुसार हम समझेंगे कि ये क्या प्रभाव डालेंगे आपके पर्सनल रिलेशनशिप में। अगर हम ग्रह गोचर को देखें तो बात करेंगे जो राहु केतु है आपके चतुर्थ और दशम भाव में बैठे हुए हैं, मंगल आपके एकादश भाव में वक्री होकर बैठे हैं, यानी कि जो साल की शुरुआत वक्री होकर कर रहे हैं। इसके अलावा सप्तम भाव में शनि और जो शुक्र है युति बना के बैठे हुए हैं। छठे भाव में सूर्य और बुध युति बना के बैठे हैं। इस साल की शुरुआत वो इस तरह से कर रहे हैं, फिर धीरे धीरे समय के अनुसार ये अपने राशि परिवर्तन करेंगे। जैसे 17 जनवरी को शनि आपकी जो सप्तम सप्तमेश है वो अष्टम भाव में आ जाएंगे, तो थोड़ी दिक्कत आपको देखने को मिल सकती है। बाकी ग्रह भी इस तरह से अपनी राशि परिवर्तन करेंगे। तो हम बात करेंगे कि आपके जो प्रेम संबंध है उसके लिए आपका जो ये 2023 है वो कैसे रहने वाला है। तो कर्क राशि की प्रेम संबंध या लव रिलेशनशिप की बात करें तो 2023 में तो शुरुआत होगी थोड़ी खटपट से हो सकती है, मंगल अपना प्रभाव ज़रूर दिखाएंगे, लेकिन कुल मिला के आपके जो प्रेम संबंध में उत्साह काफ़ी बना रहेगा, एक दूसरे के प्रति आपका सहयोग भी बढ़ेगा, आपके मन में आपके प्रेमी के प्रति काफ़ी अच्छे विचार रहने वाले हैं, काफ़ी उत्साह रहने वाला है और आप उनके साथ काफ़ी अच्छा टाइम स्पेंड करना चाहेंगे। लेकिन पूरे साल की अगर बात करें तो धीरे धीरे जैसे जैसे राशि में परिवर्तन होगा, यानी कि जो ग्रह गोचर करेंगे उसका जो प्रभाव आपको ज़रूर देखने को मिलेगा। हालांकि शुरुआत तो थोड़ी खटपट रह सकती है, लेकिन फिर भी आपका जो संबंध है उसमें प्रागणता बनी रहेगी। लेकिन मार्च के बाद मंगल जब राशि परिवर्तन करेंगे, 13 मार्च को मिथुन राशि में जाएंगे, तब देख सकते हैं कि आपके जो रिलेशनशिप में थोड़ा सा कड़वाहट या कुछ नुकसान आपको उठाना पड़ सकता है, या कुछ ऐसा आपको परिस्थिति बन सकती है जिसकी वजह से आप अपने रिलेशनशिप को ब्रेक करना चाहें या उसको बीच में छोड़ना चाहें, तो कुछ ऐसा हो भी हो सकता है। तो ये इस बात का आपको विशेष ध्यान रखना पड़ेगा क्योंकि मिथुन राशि में मई तक रहेंगे मंगल। इसके अलावा आपके जो शनि है वो सप्तमेश अष्टम में जाएंगे और यहीं से आपकी जो दसवीं दृष्टि आप पंचम भाव में डालेंगे, तो कुछ ऐसी परिस्थिति आपके सामने आएगी जिसमें आपको पता लगेगा कि आपके जो प्रेमी हैं, जो आपके जो आपके लव रिलेशनशिप जिनके साथ आपका चल रहा है वो आपके प्रति गंभीर है या नहीं है, इसके बारे भी आपको पता लगेगा। लेकिन कुछ ऐसे सीक्रेट्स हैं जिसकी वजह से आपको परेशानी हो सकती है, जिसके बारे में आपको बाद में पता लगेगा और आपकी जो उम्मीदें हैं उसमें काफ़ी धक्का या ठेस पहुंचने की पूरी संभावना है। तो बहुत सोच समझ कर किसी के साथ कमिटमेंट करें या किसी के साथ रिलेशनशिप में जाएं, क्योंकि काफ़ी चुनौतीपूर्वक रह सकता है। क्योंकि बहुत आसान है रिलेशनशिप स्टार्ट करना, लेकिन उसको सस्टेन करना या उसको बना के रखना काफ़ी मुश्किल है। थोड़ी इसमें आपको समझदार हो समझदारी दिखाने की ज़रूरत पड़ सकती है। बाकी अगर बात करें तो आप अगर आपकी समझदारी है, आपकी सकारात्मक है, तो आप अपने रिलेशनशिप को हर पड़ाव से पार कर ले जाएंगे और काफ आपको आपको सफलता मिल जाएगी। लेकिन ये इतना आसान नहीं है, क्योंकि कुछ ग्रह गोचर की स्थिति ऐसे बन रही है, क्योंकि छः आठ बारह में जब ग्रह गोचर चले जाते हैं और वहीं से आपको दृष्टि डालते हैं तो कुछ ऐसे ऑब्स्टेकल या अवरोध पैदा करते हैं जिस जो आपको आपके मानसिक कलेश देते हैं, जिसकी वजह से आपको लगता है कि आपने अपना समय बर्बाद किया है। दर्शकों, ऐसा भी नहीं है, बहुत से ऐसे ईमानदारी होती है रिलेशनशिप में और आप देखेंगे कि ऐसे रिलेशनशिप भी सर्वाइव कर पाते हैं, काफ़ी लंबी दूरी तक चल पाते हैं, वरना बीच में टूट जाते हैं। तो इसका आपको अफसोस तो होगा, लेकिन फिर भी अगर आप सकारात्मक रहेंगे और आप ये समझेंगे कि जो हुआ अच्छे के लिए हुआ, तो आप समझेंगे कि अच्छा है। क्योंकि अगर आप अशांति लेंगे, अपने मन में एंजाइटी रखेंगे, स्ट्रेस रखेंगे, तो जिसकी वजह से आप अपनी सेहत का कबाड़ा कर देंगे। तो आपको उसके प्रति विशेष सावधान रहना होगा, सचेत रहना होगा और ये समझना होगा कि आपकी ज़िंदगी के लिए जो सही है वो ही आप निर्णय लें। इसके अलावा राहु केतु की उपस्थिति भी थोड़ा आपको कष्ट दे सकती है, खासकर अक्टूबर के बाद जब उनका राशि परिवर्तन होगा। तो दर्शकों, इसलिए आपको जो भी निर्णय लेना है सोच समझ के लेना, उत्साह में नहीं लेना, न ज़्यादा स्ट्रेस में लेना है और ना ही ज़्यादा गुस्से में। सोच समझ के निर्णय लें। और अगर आप सही में लेंगे, अगर आपके आपके जो प्रेमी आपके प्रति गंभीर हैं, आपके लगता है कि आपका रिलेशनशिप बहुत अच्छा चल रहा है, तो आप निश्चित ही आप सफलता की तरफ ज़रूर जाएंगे। जो जो प्रेमी चाहते हैं कि उनका जो रिलेशनशिप आगे बढ़ जाए, यानी कि विवाह की तरफ जाए, तो वो उनको थोड़ा इंतज़ार करना पड़ सकता है, थोड़ा संघर्ष देखने को पड़ सकता है। जो परिवार के प्रति आपके जो उनका जो सपोर्ट आपको थोड़ा मिलने में कठिनाई हो सकती है, उसमें आपको काफ़ी मेहनत करनी पड़ सकती है। यानी कि शनि महाराज जी आपसे अच्छी खासी संघर्ष और मेहनत करवा से करवाएंगे, लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आपको सफलता मिले तो आपको ये संघर्ष और मेहनत ज़रूर करना होगा, इससे पीछे नहीं हटना होगा। हम बात कर लेते हैं हमारे विवाहित दंपतियों के लिए, उनके लिए 2023 का वर्ष कैसे रहने वाला है। विवाह दंपतियों की बात करें तो आपके जीवन साथी के प्रति आपके रिश्ते कैसे भी खींचातान से चलें या कुछ भी हो, लेकिन फिर भी आप सक्सेसफुल रहेंगे, सफलतापूर्वक अपना जो है पूरा साल निकालेंगे। कुछ थोड़े मोटे झगड़े या उतार चढ़ाव आप देखने को पा सकते हैं, लेकिन कुल मिला के कहें कि शुरुआत आपकी काफ़ी अच्छी रहने वाली है। आप बात करेंगे आपकी जो राशि परिवर्तन यानी कि सप्तमेश है, वो अगर अष्टम में जाएंगे सत्रह जनवरी के बाद, उसके बाद की स्थिति थोड़ी तनावपूर्ण देखने को मिल सकती है। कुछ ऐसे झगड़े वाद विवाद बढ़ सकते हैं, खासकर आपके ससुराल पक्ष से आपको कुछ ऐसा माहौल देखने को मिल सकता है जिसकी वजह से आपके मन में अशांति हो या कलेश हो।
तो इसका आपको विशेष ध्यान रखना पड़ेगा। इसके अलावा आपके जो साथी है उनके प्रति भी आपको काफ़ी गंभीरता से सोचना होगा। आपके रिश्ते में परिपक्वता बढ़ेगी, मैच्योरिटी बढ़ेगी, क्योंकि जब शनि आपसे संघर्ष करवाते हैं तो काफ़ी मेहनत करवाते हैं, लेकिन ये भी बताते हैं कि आपका जो रिश्ता है वो बना रहेगा, उसमें मैच्योरिटी समय के साथ साथ आपको एक्सपीरियंस के साथ यानी आपके अनुभव के साथ आपको देखने को मिलेगी। इसके अलावा जब वर्ष के अंत में जब अक्टूबर 30 को जब राहु केतु राशि परिवर्तन करेंगे, उसके बाद आप देखेंगे कि आपका जो, आपके जो साथी है, आपके जो भी जीवन साथी है, उनके साथ किसी धार्मिक यात्रा पे जा सकते हैं। आपके मन में जो धार्मिकता का माहौल बना रहेगा, कुछ सात्विकता बनी रहेगी, अध्यात्म की तरफ आप लोगों की रुचि बढ़ेगी। तो ये कुछ अच्छा जो है चेंज आपको देखने को मिलेगा नए वर्ष के अंत तक। लेकिन उसके बीच तक का समय काफ़ी संघर्षपूर्ण रह सकता है। कुछ छोटे मोटे ग्रह की गोचर की स्थिति के बदलाव की वजह से कुछ अच्छा समय भी आपको देखने को मिल सकता है। मैं ये नहीं कह रही कि पूरा समय आपका खराब जाएगा, लेकिन संघर्ष और तनाव थोड़ा देखने को मिलेगा, क्योंकि जब सप्तमेश अष्टम में जाते हैं तो काफ़ी अवरोध उत्पन्न करते हैं। तो दर्शकों, आप बात कर लेते हैं सुझाव की और टिप्स की, यानी कि उपाय की बात कर लेते हैं। तो शनिवार को आप शनि से संबंधित वस्तुओं का दान करें, आपको बहुत लाभ होगा। इसके अलावा पीपल के वृक्ष में उनको बिना छुए जल अर्पित करें और दीप दान करें, तो इससे अभी आपको अच्छा खासा लाभ होगा। तो दर्शकों, आपके जो भी सुझाव है या प्रश्न है या जो भी आपके सजेशन है, आप हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर डालें। इसके अलावा आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। और हाँ, आप हमारे, आप हमसे अगर अपनी कुंडली का विश्लेषण कराना चाहते हैं तो आपका स्वागत है। आप नीचे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। हरे कृष्णा।